इरीस में शाज पुरानी यादों में नाखो कर वर्तमान में रहे। आपको बहुत से नए अफसर मिल रहे हैं जिनसे आपके जीवन में उन्नती होगी और अथ्यात्मिक रूप से आपकी उरिध्धी होगी। किसी की बात से यदि आप अब भी नाराज हैं तो उस व्यक्ति को माफ करने का प्रयास करें। किसी भी कार्यरिया रिष्टे में अत्याथिक प्रयास करने की बजाए उसे समय के साथ संभालने का मौका पे। प्रोफेशन, काम में अपना फोकस बनाए रखे। व्यार्थ की गौसित में ना पड़े नहीं तो आपको गलत समझा जा सकता है। लब, पुरानी बातों को याद कर आज दुर्ख मनाने में अपना समय बरबादना करें। जो बीत गया उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकतें। वर्तमान में जीने का प्रयास करें। स्वास्थे का थ्यान रखें। तनाव से बचें। चिंता किसी भी चीज का हल नहीं है। कोई पुराना रोग आज परिशान कर सकता है। तोरस वरिशाज किसी भी बात में कालम डोल ना करें नहीं तो यह स्वभावाब के लिए भव्यश्य में नुकसान दायक हो सकता है। आए हुए अवसर हाथ से निकल सकते हैं। आजमन और मस्तिष्ट में एक नई उर्जाब देखें। आज आपको कई अफसर ऐसे मिल सकते हैं जिनसे जीवन में उन्नती हो सकती है। प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज का दिन लाभदायक रहेगा। जिसके रिंडर के लिए आप परिशान थे, वह आपको मिल सकता है। लग, पुरानी बातों को याद कर आज किया हुआ व्यायाम नियम अच्छे फल देगा। जेम नैमिथुन आज का दिन ओर्जा पूर्ण रहेगा। आज लोगों से मिलना जूलना लगा रहेगा। जिसकारण कार्यक शेत्र में और निजी जीवन में आगे के द्वार खुलेंगे। इन सब मेन अपनी जरूरतों क की और ध्यान देना ना भूले। आप भी उतने ही मत्वपूर्ण हैं जितना कोई और अपने मन की आवाज अवाशे सुने। यदि कोई बात आपको उच्छेतना लगे तो उसे मानने की आवश्यक्ता नहीं है। अपनी विचार धारों को अत्यतित्यागना जरूरी नहीं जब तक की वह आपके और आपके अपनों के लिए हानिकारत ना हो। प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में नए प्रोजेक्ट मिलने के आसार है। आपका प्रोफेशनल व्यभार आपके काम के लिए अच्छा रहेगा और क्लाइन इसकी सराना भी करेंगे। लग सामाजिक मेल ज सकती है। अपनी दिन चर्या को अच्छा बनाए रखे। इससे लाव होगा। कंसहर करका आज का दिन मन में दूइधाय बनी रहे सकती है। किसी निर्णय को लेकर परेशान ना हो। उसके बारे में पूरी जानकारी मिलने तक का इंतजार करें अपने मन की आवाज अवाश सकता है। अपने गुस्से को शांतर रखने का प्रयास करें। अपने आत्म विश्वास में आज कमी ना होने दे। प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में आज फोकस की कमी रहेगी। यदिन ओकरी से जोड़े किसी मामले में दूइधा में हैं तो अपने सीनियर से सलहा करें। ल स्थे का ठ्यान रखें। नियमित व्यायाम से आपकी सेहत में बहुत सुधार होगा। अल्टर्नेटिल हीलिंग जैसे रिकी प्रार्निक हीलिंग इतियादी से आपको लाभ होगा। लियो सिंग आज का दिन सामान में रहेगा। किसी बात को लेकर चिंता बनी हुई है। उसका जल भी हल मिलेगा। आपका आज काम में फोकस बहुत अच्छा बना हुआ है। इसका उपयोग अपना काम करने में करें। अपने व्यापार या व्यावसाय के बारे में गंभी करता से विचार करें। मन से किसी भी प्रकार के भय को मिटा दे। आप जैसा चाहते हैं आपके जीवन में वैसे बदलाव जल भी आएंगे। प्रोफेशन, कायक शेत्र में आज मियनत करनी पड़ेगी तभी फल मिलेगा। नौकरी बदलने का अफसर मिल सकता है जो आपके लिए अच्छा रहेगा। लब प्रियाजनों के साथ आज थोड़ा समय अवाश्य बिताने का प्रयास करें। काम तो इतना मत्तु ना दे की उनके लिए समय ना मिले हेल्थ। दवाई के साथ साथ अच्छी दिन चर्या खान पान और व्यायाम आधी पर भी पूरा थ्यान मन की शांती के लिए मेडिटेशन को अपने धैनिक जीवन का हिस्सा बनाए। वहरगो कन्या आज का दिन रचनात्म कूर्जा की अधिकता रहेगी। इसे उच्छित दिशा प्रदान करेंगे तो लाब होगा। इसके साथ साथ आज यह भी आवश्यक है कि आप प्रयास करन दोने का भी मौका दे। धैर और सहयम से काम ले। धन लाब के योग हैं। किसी भी प्रकार की कमी नहीं है। केवल अपने व्यवहार में सहयम बनाए रखे। प्रोफेशन अपना व्यापार या व्यवसाय आरंब करने के लिए आज का दिन अच्छा है। लब प्रयाजनों के साथ आज अच्छा समय बिताने को मिलेगा। घर में किसी नए सदस्य का आगमन हो सकता है हेल्थ। स्वास्थे सामान में रहेगा। अपनी सेहत का ख्याल रखें। उसके लिए निरंतर प्रयास करते रहे। लीवरतुला आज मन में असंतोश की भावना बनी रहेगी। मित्रों से मेल जोल करने का मौका मिलेगा फिर भी मन में एक खाली पंसा मसूस हो सकता है। थोड़ा समय मेडिटेशन में बिताएं। इससे आपके मन को शांती मिलेगी और अध्यात्मिक प्रक्ति के लिए भी क्या है एक अच्छा कदम है। विद्यार्थियों को पढ़ाई में थ्यान देने की आवश्यक्ता है नहीं तो भविश्य में परिशानी हो सकती है। कंपटीशन परीक्षा के लिए थोड़ी और मेनत की जरूरत है। प्रोफेशन काम में आपका फोकस अच्छा बना हुआ ह लेकिन अपने लक्षे को पाने के लिए थोड़ी और मेनत की आवश्यक्ता है। लब, आज परिवार के साथ कहीं घूमने की योगना बना सकते हैं। किन्तु थ्यान रखे कि यह आपके काम पर कोई असर ना डाले हेल्थ। तनाब और चिंता के कारण सेहत में कुछ परेश अपने वातावरण की नकार आत्मत्ता से बचें, केवल अच्छी बातों पर ध्यान दें। यदि आपको कोई नीचा दिखाने का प्रयास करें तो उससे प्रभावित ना हो। अपने आप पर भरोसा रखें। आप अपने आप में पूरण हैं और योग्य हैं। किसी भी ब लग, आप अपने साथ जैसा व्यवहार करेंगे, दूसरे भी आपके साथ वैसा ही व्यवहार रखेंगे। इसलिए यदि आप अपने रिष्टों में अपनी मान प्रतिष्ठा बनाएं रखना चाहते हैं तो अपने आत्मसम्मान को भी भी ठेस ना पहुचा एंगेल्थ। रोग से जूच रहे हैं तो उसके लिए किये जा रहे प्रयास जल भी फलगायक होंगे। अपने आप पर पूरा थ्यान दें, आज अपने लिए भी थोड़ा समय जरूर निकाले। सगिटेरी अस्धनु आज का दिन सामान में रहेगा। यगी किसी कारे में विलंभ हो रहा है तो परेशान ना हों, उसे थोड़ा समय और लगेगा। अपने मन का चैन ना गवाए, धीरज से काम ले। रिष्टों को लेकर आज का दिन अच्छा फलदाई रहेगा। किसी नए रिष्टे की शुरुआत हो सकती है। रोमांटिक पार्टनर के साथ अच्छा समय बिताने को मिलेगा। प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज का दिन सामान में रहेगा। नई नौकरी मिलने के आसार हैं किन्तु सोच समझ कर ही निरनेले। सकर्मियों से आज पूरा स्योग मिलेगा। लब, अविवाहितों के लिए आज का दिन बहुत शुद रहेगा। किसी नए व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है। जिसके साथ भविश्य में अच्छे संबंथ बनेंगे हिल्थ, स्वास्थिय सामान में रहेगा। आज व्यायाम आदी के नियम में कोई बड़े फेर बदल ना करें। जल्धी आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। कप्रकोर्न मकर आज का दिन सामाजिक मेल जोल में व्यतीत होगा। जान पचान बढ़ेगी जो की आपके लिए लाबकारी रहेगी। आज आपमें उर्जा की कमी नहीं है। इसे उचित दिशा में लगाएंगे तो लाब होगा। आज अपने लिए थोड़ा समय अवाश्य से निकाले। जीवन में स्थिर्ता के लिए अपने विचारों में स्थिर्ता लाने की आवश्यक्ता है। अपनी सेहत का थ्यान रखे। उतना ही कामक्रें जितनी शरीर की क्षमता हो। प्रोफेशन, धन लाब के होग है। आज किसी नए काम के लिए नीव रखने के लिए अच्छा गिन है। लब, विवहा संबंधी निरने लेने के लिए आज का दिन शुद है। कार्य बिना विगं संपन्ध हो सकते हैं वेल्थ। स्वास्थे अच्छा रहेगा। आपकी अच्छी सिहत के लिए की हुई मेहनत फल लाएगी। की सिहत और निजी जीवन दोनों पर नकारात्मक असर डालेगा। विष्टो में आपके जीवन में कई खुशियां हैं उन्हें सजोए। जिस चीज की कमी है उस पर ही थ्यान देंगे तो कभी भी खुशियां नहीं मिलेंगी। आज आप में भावुकता अथिक बनी रहेग सोच समझ कर काम करें और अपना हत मांगने से ना कत्राएं। लब अपने आत्मसम्मान को बना कर ही कोई रिष्टा निभाएं। जिस रिष्टे में आत्मसम्मान नहीं होता उस रिष्टे में मिठास की कमी होती है हेल्थ। अपनी सिहत का ध्यान रखने के लिए थोड़ा स समय नेमित रूप से अवाश्य निकाले। मौसम के कारण आज कुछ परिशानी हो सकती है। 25 मीन आज मन में असंतोश और नकारत्मक विचारों के कारण परिशानी हो सकती है। इसका सबसे अच्छा उपाय है प्रिया शियुता। जिस चीज में मन लगता हो उससे अपना दिन शुरू करे। रचनात्मक विचारों को वास्तविक्ता में धालने का प्रयास करे। इससे कायक शेत्र में सफलता मिलेगी और निजी जीवन में भी संतुष्टी रहेगी। यात्रा का अवसर मिल सकता है। आज किसी भी काम की शुरू आत करने के लिए अच्छा गिन है। प्रोफेशन, कायक शेत्र में नए विचारों से लाभ होगा और उन्नती के अफसर मिलेंगे। इस उर्जा का लाभवाश्य उठाए। आज किसी रचनात्मक कारे से लाभ होगा। लब, रिष्टों में किसी भी बात से चिंतित ना हो, परिस्थिती जल भी आपके अनुकूल हो जाएगी। अविवाहितों के लिए आज कोई अच्छा प्रपोजल आ सकता है हेल्थ। स्वास्थे अच्छा रहेगा, आपका पूरा साथ देगा। किसी पुराने रोग से चल भी निजात मिलेगा। पूर्जा की कमी नहीं है, उसे उच्छित गिशा में लगाए।